हम लोग सामाजिक विज्ञान में देखने वाले हैं भारतीय राष्ट्र आंदोलन में गांधी जी के योगदान के बारे में देखेंगे। जो चैप्टर का नाम है भारत में राष्ट्रवाद। इससे पहले हम पाँच छः क्वेश्चन देख चुके हैं। पहले इससे पिछला वीडियो में हम लोगों ने असहयोग आंदोलन के बारे में जाने थे। आज हम लोग देखने वाले हैं भारत राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी जी ने क्या क्या योगदान दिया था। और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, क्या कि बोर्ड एग्जाम में बार बार पूछा जाता है। इस साल नहीं तो उस साल गैप करके पूछा ही जाता है। और मैक्सिमम बार इस मतलब इस टॉपिक से मतलब राष्ट्रवाद, भारत में राष्ट्रवाद से आपको पाँच नंबर में एक न एक क्वेश्चन आएगा ही और दो नंबर में एक दो मिलेगा ही आपको, तो इसलिए आप इसे अच्छा से पढ़िएगा। तो देखते हैं, अच्छे पॉइंट टू पॉइंट समझेंगे, सारे पॉइंट्स को एक साथ मतलब अलग अलग करके देखेंगे क्या होता है उसका अर्थ। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में गांधी जी के योगदान को लिखे, मतलब क्या कि भारत राष्ट्रीय आंदोलन मतलब भारत में जो राष्ट्र के प्रति आंदोलन हो रहा था कि स्वतंत्रता के लिए आंदोलन हो रहा था, उसमें गांधी जी ने अपना क्या क्या योगदान दिया, क्या क्या किया हमारे देश के स्वतंत्रता के लिए, उसके बारे में बोल रहा है लिखने के लिए। बहुत सारी चीज़ आप लोग जानते भी होंगे कि गांधी जी ने हमारे स्वतंत्रता के लिए क्या क्या किया है, स्वतंत्र हमारे देश को स्वतंत्र करने के लिए उन्होंने क्या क्या किया, कौन कौन से आंदोलन चलाए, क्या सब किया, वो बहुत सारी जानकारी आप लोगों को पता भी होगा। और इसमें टू द फैक्ट लिखे हैं क्या क्या किया था उन्होंने। पहले गांधी जी के बारे में जानते हैं कि वो कौन थे, कैसे थे, उसको क्या क्या उपाधि मिला था, उसके बाद उसके मतलब उसके योगदान के बारे में देखेंगे। महात्मा, बापू, राष्ट्रपिता और अहिंसा के पुजारी के सम्मान से सम्मानित गांधी जी सत्य और अहिंसा के बल पर स्वतंत्रता आंदोलन में छाए। क्या ये सब उनको उपाधि मिला था, क्या चीज़ का? महात्मा का, बापू का, राष्ट्रपिता, अहिंसा के पुजारी। हम लोग गांधी जी को कभी कभी महात्मा भी बोलते हैं, कभी कभी बापू भी बोलते हैं, राष्ट्रपिता भी बोलते हैं, अहिंसा के पुजारी भी बोलते हैं। कभी कभी हम लोग बोलचाल में कोई फ्रेंड रहता है जो ज़्यादा मत ज़्यादा मतलब ऑनेस्टली बोलते रहता है तो बोल भी देते क्या तुम अहिंसा के पुजारी हो, तो वही मतलब उसका क्या मतलब ज़्यादा ईमानदार थे, सत्य के सत्य के बल पे ही है मतलब देश को स्वतंत्र करना चाहते थे। और महात्मा को उपाधि किसने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने दिया था गांधी जी को। तो ये सारा सम्मान उसको गांधी जी को मिला था। क्या क्या? महात्मा, बापू, राष्ट्रपिता और अहिंसा के पुजारी के सम्मान से सम्मानित गांधी जी सत्य और अहिंसा के बल पे स्वतंत्रता में छाए रहे। सत्य का मतलब तो आप जानते हैं, अहिंसा का मतलब क्या होता है? अहिंसा का मतलब बिना मार काट के, मतलब शांतिपूर्ण तरीके से बातचीत के जरिए से, तो उसी को हम क्या बोलते हैं? अहिंसा। गांधी जी क्या चीज़ में अहिंसा में विश्वास करते थे कि हम बिना मार मार काट के ही हम अपने देश को क्या करेंगे, स्वतंत्र कर लेंगे। तो वो उसी के बल पे स्वतंत्रता आंदोलन में छाए रहे। जबकि सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद ये सब क्या करते थे, हिंसा के बल पे चाहते थे अंग्रेज को मार पीट के भगा देंगे, लेकिन गांधी जी ऐसे नहीं करते, उसका अलग रणनीति था। वो चाहते थे हम अहिंसा के बल पे ही देश को स्वतंत्र करेंगे।
और उसके लिए हम एक दो टर्म का यूज़ किया, क्या? सूरज के समान चमकते हुए, मतलब सूर्य, इसका मतलब क्या है? सूरज कभी बुझ सकता है, नहीं बुझ सकता है। तो उसी तरह हम, मेरा देश जब तक रहेगा गांधी जी को कोई भी नहीं भूलेगा, तो इसलिए उसके लिए वर्ड का यूज किया। सूरज के समान चमकते हुए गांधी जी का उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में राष्ट्रीय आंदोलन में अमिट योगदान निम्न है। अमिट का मतलब क्या होता है? जिसका मतलब मिटाया ना जा सके, जिसे भूला ना जा सके, मतलब उसका योगदान ऐसे ऐसे है जिसको हम भूल नहीं सकते हैं। क्या है? सूरज के समान चमकते हुए गांधी जी का उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी के राष्ट्रीय आंदोलन में अमिट योगदान निम्न है। आप क्या क्या योगदान दिए थे, क्या क्या किए थे हमारे देश को स्वतंत्रता दिलाने के लिए, आप देखते हैं, बारीकी से देखेंगे, लाइन टू लाइन मतलब पॉइंट टू पॉइंट देखेंगे। फर्स्ट पॉइंट लिखे हम कि स्वतंत्रता आंदोलन का नया तरीका, मतलब इसको नया तरीका कहने का क्या अर्थ, मतलब बहुत सारा देश अमेरिका और भी सारा देश सब जब आज़ाद हुआ तो वो सब हिंसात्मक ही नीति अपनाया था कि मतलब उग्र उग्र होके मतलब मारपीट के या जैसे तैसे करके भगाया था। उसके बाद क्या होता, अपने देश को स्वतंत्र किया था। लेकिन ये इसके लिए क्या मतलब सत्य और अहिंसा के बल, सब हिंसा के बल पर करते थे, लेकिन गांधी जी क्या सोच रहे थे, अहिंसा के बल पर। यह क्या हो गया, एक नया तरीका ही हो गया। तो इससे पहले कोई अहिंसात्मक नीति नहीं अपनाए थे। तो स्वतंत्रता आंदोलन का नया तरीका, स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी ने सत्य और अहिंसा वाली शस्त्र का प्रयोग किया। शस्त्र का मतलब क्या, एक शस्त्र होता है, एक हथियार होता है, कहता है ना मेरा हथियार लाओ। शस्त्र का मतलब क्या होता है, जो आत्मरक्षा, मतलब अपना रक्षा, अपने देश की रक्षा के लिए जो नीति अपनाते हैं, जो चीज़ का उपयोग करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, शस्त्र बोलते हैं। हथियार किसे बोलते हैं, जो दूसरे को मारने के लिए देते हैं, हत्या करने के लिए, तो उसे हम क्या बोलते हैं, हथियार बोलते हैं। तो दोनों में आपको अंतर क्लियर हो गया होगा। तो क्या स्वतंत्रता आंदोलन में गांधी जी ने सत्य और अहिंसा वाली शस्त्र का प्रयोग किया। गांधी जी कहते थे सत्य और अहिंसा के मार्ग पे चलकर ही स्वराज हासिल किया जा सकता है। मतलब हमारे देश को आज़ादी सत्य और अहिंसा के बल पे, अब मार्ग पे चल के नहीं हम अपना देश को आज़ाद करा सकते हैं। तो इसमें ज़्यादा झंझट नहीं होगा, मारपीट नहीं होगा, ज़्यादा लोग मरेंगे भी नहीं, उसका मानना यही था। तो पहला पॉइंट हो गया। दूसरा पॉइंट देखते हैं। और इससे पहले हम असहयोग आंदोलन के बारे में पूरा डिटेल्स देखे थे। यदि पाँच नंबर में पूछा गया तो वो डिटेल्स वाला पूरा लिखेंगे और दो नंबर के लिए इतना काफ़ी है। तो इसके योगदान मतलब गांधी जी का ही एक आंदोलन था, उसी का मतलब दे, देश की आज़ादी में यह भी एक महत्वपूर्ण आंदोलन था। तो उसके मतलब दूसरा पॉइंट में लिखे हैं असहयोग आंदोलन के बारे में। कब तक चला था, मतलब असहयोग आंदोलन सन उन्नीस सौ बीस में स्टार्ट हुआ था और बाईस में ख़त्म हो गया था। जब क्या चोरा चोरी कांड हुआ था तो क्या हुआ था, यह आंदोलन को स्थगित कर दिया था गांधी जी ने।
और ये असहयोग आंदोलन पूरा डिटेल्स में बताए हैं इससे पिछले वाले वीडियो में, तो देखते हैं। सन उन्नीस सौ बीस से उन्नीस सौ बाईस ईस्वी में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन चलाए। इस आंदोलन ने ग्रामीण जनता को प्रभावित किया। इस आंदोलन ने क्या किया, ग्रामीण जनता को मतलब जितना भी गांव सब में भी लोग रहते थे वो सब भी मतलब जागरूक हो गए देश के प्रति, नहीं अब हमको आज़ादी चाहिए ही चाहिए। कोर्ट कचहरी, कोर्ट कचहरी, स्कूल कॉलेज तथा विदेशी वस्तु का बहिष्कार किया गया। मतलब इस आंदोलन के, इस आंदोलन से ही लोगों को तक पहुंचा और ग्रामीण क्षेत्र में भी पहुंच पाया कि नहीं हमें स्कूल कॉलेज और सरकारी स्कूल कॉलेजों और विदेशी वस्तुओं का हमें बहिष्कार करना चाहिए, तभी यह अंग्रेज सरकार मतलब उसका पावर कम होगा, वह यहाँ से जा सकता है। अंग्रेज ने दमनकारी नीति भी अपनाई, मतलब इसे दबाने का बहुत प्रयास किया, बहुत हिंसात्मक नीति भी अपनाए, लेकिन वह क्या रहे, असफल रहे। यह इतना मतलब लोगों में इतना जागरूक ही हो गया था ना कि कितना भी अंग्रेज उसे टॉर्चर किया लेकिन वह सफल नहीं हो पाए। तीसरा हम पॉइंट देखते हैं गांधी जी का, मतलब उसके योगदान के तीसरा पॉइंट क्या है, समाज सुधार। वो समाज के सुधारने का भी प्रयास करते थे। अब देखते हैं किस तरह से सुधारने का प्रयास करते थे। गांधी जी ने समाज सुधार में छुआछूत, हिंदू मुस्लिम एकता, छुआछूत जैसे आप लोग न्यूज़ सब में भी सुनते हैं कि और या किसी बड़े बुजुर्ग से भी सुनते होंगे कि पहले छुआछूत की बहुत सारी भावनाएँ होती थी, ऊंचे और नीचे जाति में बहुत सारा अंतर रहता था कि आप पानी भी नहीं भर सकते हैं, यहाँ नहीं जा सकते हैं, मंदिर नहीं जा सकते, ये नहीं कर सकते। ये सभी में क्या करते थे, इस सभी में सुधार लाने का प्रयास किए थे गांधी जी ने। हिंदू मुसलमान को एक करने का भी प्रयास किया था, इसीलिए हमारे हिंदुस्तान में मुस्लिम भी है, गांधी जी के ही कारण मुस्लिम यहाँ पे भी है। तो वो क्या कर, वो क्या सोचते थे कि हिंदू मुस्लिम एक होके रहे। खादी कपड़ों का प्रयोग और कुछ खादी कपड़ों मतलब कह रहा था अंग्रेजी मतलब विदेशी सामानों मतलब उसके कपड़ों का बहिष्कार करिए, आप खुद से खादी कपड़े बनाइए और उसका प्रयोग करिए। कुटीर उद्योग मतलब छोटा कुटीर उद्योग का मतलब होता है छोटा छोटा उद्योग, ये देखेंगे कुटीर उद्योग एक लॉन्ग क्वेश्चन है, उसके बारे में भी देखेंगे। कुटीर उद्योग, छोटा उद्योग आदि को आंदोलन का एक अंग बना लिया। क्या कि हम आत्मनिर्भर होंगे तभी ना आंदोलन कर पाएंगे। यदि मेरे पास जैसे दांडी यात्रा में देखे थे कि नमक, नमक मतलब नमक पर अंग्रेज कब्जा कब्जा कर लिया था कि नहीं मतलब उसमें टैक्स दीजिएगा तभी देंगे, लेकिन उसके बिना हम लोग नहीं रह सकते थे, तो उसके लिए हमको गुलामी करना ही पड़ता। जब तक हम उसको बनाएंगे नहीं तब तक हम उसके विरोध में कैसे जा पाएंगे। वही बात है कि गांधी जी का क्या मानना था कि खादी कपड़ों का प्रयोग करिए, छोटा छोटा उद्योग लगाइए, इस सब क्या किया उसने स्वतंत्रता आंदोलन का एक अंग बना लिया। और भी बहुत सारा इसमें पॉइंट लिख सकते हैं। यदि पाँच को बनाना चाह चाहते हैं तो चंपारण सत्याग्रह का भी छोटा शॉर्ट में लिख सकते हैं जो बता चुके हैं। दांडी यात्रा को भी शामिल कर सकते हैं, सविनय अवज्ञा आंदोलन भी लिख सकते हैं। तो इतना काफ़ी है, लेकिन यदि और बढ़ाना चाहते हैं तो दो तीन पॉइंट और, और हम लिख सकते थे, लेकिन सोचे ज़्यादा बड़ा हो जाएगा इसलिए और ज़्यादा नहीं लिखे।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग देखेंगे। इसी का एक और क्वेश्चन बच गया और इसके बाद हम इसे इस मतलब भारतीय, भारत में राष्ट्रवाद को एंड करेंगे। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा।